जिस तरह नितिश कुमार जी ने किया ये पूरी तरह बिहार और पूरी भारतिये जनता पाटी के साथ विश्वास घात है क्योंकि बिहार की जनता ने 2020 के चुनाओं में एंडिये को जन्वत देने का काम किया था और बिहार में नरेंद मोधी जी के नित्रित में नितिश कुमार जी को क्योंकि नितिश कुमार जी के साथ कमिटमेंट था कि 2020 में जब सरकार हम बनाएंगे तो आदनी नितिश कुमार जी के नित्रित में सरकार बनाएंगे ये पूरी तरह बिहार के जनता के साथ और बिहार भ काम किया जो भारतिय जनता पार्टी की सरकार में जो चीजे अस्थापित करनी थी उस पर हम लोग जनता के बीच में जाएंगे कि हम लोग काम कर रहे थे और हम लोगों को काम करने से रोका गया भारतिय जनता पार्टी का कैसा संबंद में बता देना चाहता हूँ उन्हें सो चीहानवे में जब संता पार्टी उन्हें सो चौरानवे में बना मैं तो उस दिन से देख रहा हूँ चौरानवे में संता पार्टी बनी और मात्रे साथ सीट जीत कर उन्हेसौ पंचानवे में संता पार्टी आए वही मैं का रहा हूँ कि भारतिय जनता पाटी वही मैं का रहा हूं कि भारतिय जनता पाटी ने नितीश कुमार जी को साथ दीन के लिए भी विहार में मुखमंत्री जबकि उस समय भी 37 विधायक होते थे और 69 मेले भारतिय जनता पाटी का था 2005 में याद कीजिए लाल किस अडवानी जी और अरुन जेटली जी ने घोसना किया जबकि जौर साब खिलाप में थे तब भी बिहार में आदनिया नितीश कुमार जी के नितुरत में सरकार बनाये गाए और पाटी के तरफ से ओफिशिल स्टेट्मेंट आएगा मुझे इस से जादे कुछ नहीं कहना है लेकिन आपका जो इरादा था द्योग मैं करने का तो रुक लग गया मैं तो इमानदारी से काम जो भी मौका मिला मैंने बिहार की जनता अपनी जनम भूमी बिहार की सेवा की अब MLC के नाते सेवा करता रहूंगा क्या लग रहा है ये जिस तरह से 2020 के जनादेश का ये उलंगन नहीं है जिस तरह से 2017 मेरे पार्टी के तरफ से ब्यान दिया गया है इससे बहुत दृभागपुर्ण है इससे जादे मुझे कुछ नहीं कहना बहुत से ब्यान